टो अब खूँआ क्या ऐसे लिए थी तो अमने शांत कुमार हीर ते डिसक्स बाऊट दो सेल अनबाटरी बेसिक शांस नेन द्रोंग पोर अरबी यूप टेकिनिशियन ऐसे सब्सक्राइब करें किस वीडियो को देखें और पिछली और दोस्तों को भी रिकमेंट करने के लिए इसलिए बोल ला हूं कि हमारे चैनल के सब्सक्राइबर को बढ़ाएं जब सब्सक्राइबर खुद ज्यादा हो जाएंगे भी ज्यादा आने लगेंगे तो मुझे इसकी डिक्वेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो मैं अपना काम इमांदारी से कर रहा हूं मुझे पता है कि मैं अपना कितना इमांदारी से कर रहा हूं जी और मैं पिछले क्लास में नियाटिव थोट्स भी दिये थे तो आप उसको भी जा के देखिए बहुत इंपोर्डेंट है वह बहुत इंपोर्डेंट है मैं प्ल तो इस प्लेडिस्ट को भी देखते रहेगा क्योंकि उसमें जो फाल तो चैनल से उसको क्या क्या प्रॉल्म है क्या क्या दिकत हैं वहां पर मैं उसको डाल देता हूँ ठीक नहीं के खाथ लuciones 10 ले जो अपने प्लेज लिस्ट नहीं तो प्लीज्ब लिडियो देखें उसके बाद एलेक्ट्रोनिक्स वाले वीडियो देखें चिलिये ज़्यादा सब बैठें को बैटरी के बारें पढ़ता है सेल और बैटरी में सेल एक देखिए अब बात करते हैं सेल तो सेल के क्या होता है जी सिंबोलिक रिपरजेंटिशन भी बहुत इंपोर्टेंट है तो सेल और बैटरी का सिंबोलिक रिपरजेंटिशन भी पता होना चाहिए जी तो सिंबोलिक रि शल खिंबर इसमें क्या होता है एक फोजिट्टिव इक छोटा होता एक बड़ा HOLT ठीक है निजी स्ट ने इसको हम सेल से बोलते हैं या बैंटरी बोलते हैं बात कर जाएं ने अगर इस सेल सेकंडरहें citizen में कि ब्राथमिक सेल की बोल लां किया ह। बढ़ दियोती है क्ज़ा कम मुझे होगा ही क्योंकि किया है है और यह एक पिल्द जाएगा इसमें क्या होती है जी रिवर्सिवल होती है इक कितना हो Tam देनियल सेल, लेकलांची सेल, सुस सेल, मरकरी सेल, औकसाइड तो नाम याद रखना है यह सेबन स्टार है इस वोटाइक सेल बाद बात पर नाम है तो इंगलिस में नाम है ़िस ज्षेल इंगलिस में है से इंगलिस में तो इंगलिस भी हुग है बस जाल में इसलिए इसलिए उसके नाम पे इसमें संचित सிर्व भी कहा जाता है शेव्य बहुते हैं उसको संचित निकल केडमियम ल होगा, लेड मतलब लीड़ मतलब लेड़ वाला जी, लेड बने सीसा हो एंगलिसमें लिखा हुआ है, ठीक करते हैं, अब इसमें कौन-कौन से आपको बेदूत अगट उजज होते हैं जी कौन-कौन से एलेक्ट्रोलाइट्स यूज होते हैं अब उसके बारे में हम लोग यहां पर पढ़ेंगे देखें बिधुत सेलों में भी इधुत अब गट एनोड और कैट हो देखें इसमें बात है जी कौन-कौन सा यूज होता है इसको हम लोग क्या करेंगे पूरा इसक इसफों नगत्रोलाइट्स नगत्रमकोहता है सब्सक यह थोड़ा होते नगत्रणक्न न्यूग पढ़ेंगे । पाट कोपर उम हम लोग पढ़ेंगे कारबंदु नौल कैंढ नना? तो राइ सेल में क्या होता जी बीच में क्या होती है राइसेल के बीच में क्या होती है पॉजिक्टिव में क्यं होता घृப Steak घृट है चलिए आप यहां तक नहीं पढ़ रखा भी जैङक का नियर्ड कोपर है है डेनियल सेल में फैमो और झालन तेल लेते हैं ब्लूडय दीसेलिये ना साथ में यक लशन्वा क्या है है फिरे फश्र देन सब्सक्राइप गार्चि हृत विरे फिर अगे ऍली है सही है चेहीं के न संव–सा जाय को मैं ऊसना प्रफिंड में प्दौन से महां कि पॉजेटिव एलेक्ट्रोलाइड कि है एनच कि पॉर्षील में प्लस प्लास्टर पीजस इस भी थी तो ड्राइश सेल में क्या होता है दो जयार बने होते हैं एक यहां पर क्या होता है कर्वान की होती है तो इस वाले पार्ट में एक कैसा होता है यहां पर जिंक यहां पर इत्वार्ट शेप लगा तो यहां पर दीक इसके पास में क्या उता है ज होता है और इसके पास कार्बन वाले के पास है जी एनेच 4C02 होता है तर्व के जुपास होता है उसमें नेच 4C02 होता है और जीप यहां पर परत लाता है जिंक नेगट चारज़ वाला है इसे जेड़नेसील 2 फूता है यहीं आपको यहां दोने दिखा रहा है ऐह एनेच 4C02 और प्लास् इसमें क्या है अब अब याद रखेगा अभी हम इसमें पांच यह इसमें पांच पढ़ा दिये हम लोग और भी चार पांच पढ़ेंगे इसको याद करना इंप्वोडेंट है मैं बता रहाँ कि ए बुक आप लोग मैं आप सब से रिक्वेस्ट कर रहा हूं प्लीज इस बू को आप लोग खरीद ले कोई ज्यादा कोस्ट भी नहीं है बेसिक सांस नेंगी की बुक है जी अपनेटफोर्म भूर्ण पॉलिकसन कहा इसमें से मतलब बेसिक सांस नेंगे परटिश करने के लिए एक बार पढ़ लीजेगा आपको वॉल्म टू फो से प्र्रेक्टिस करना होगा अब दिखें शीवर औक्साइट सेल सेल और फेरस सेल बोला जाता है जी किसमें आता है ि लेट इक होता है है अब यहांन। इसमें किया बात है इस Chicagousta कित MINजभान। सब्सक्राइब किया जाए तो इस हमारा इस ही हमारा भी तरक है बहुत महांगा हो सब्सक्राइब और इसमें आप कोई भी उज़ कर सकते हैं यहां पर इसलिए कोई इसमें नोटिफिकेसन नहीं है कि आप निकल केडिमें में रहेगा अब यहां पर इलेक्ट्रोलाइट है कोई लीथियम है यहां से देख सकते हैं तो हमने यह क्या पढ़ा अभी बैटरी के इलेक्ट्रोलाइट के बारे हम पढ़े बात की जाएं एक नोट में देखें किया है इसलिवर ऑक्साइड सेल की दक्सिता अधिक होती है इसलिवर ऑक्साइड की एस रिच्टवियकृक्सिता चोकल प्यादब ओक्सिता में टियुक्सिति द्आटरी में पर्मत आछे सेलों को का बありがとうございます व्मौसस calls भीडिंगे कुलर्पहाईँ टो यहीं डिफ्रेंस हं बैंटरी और सेल यहीं समझने कि जरुरिवत तो hall को सुनोлем मुक्ताड दोपगागर होता है सीरीज यह पैरल्लर हम्नें पढ़ा रखा था जदीक है क्या है लिखा गया है इसको आप समझेगा और आप उर पैरलल का जो फर्मूला था पैरलल का फर्मूला था मैं तो लड़कों से चाहूंगा कि आप तो देखिए एक चोटा चोटा बैटरी लगा है और इसका एक बैटरी होगा तो उस बैटरी का आपको फर्मूला करना है करने के लिए समनांतर में जोड़ा जाता है अधिक करेंट चाहिए तो क्या करेंगे समनांतर में इसमें सभी सेलो का बीदु तवहाग बल समान होता है जरूरी नहीं हो है चाहिए लुगा है है इसमें कारेंट समान होता है और फोल्टेज भीन हें रूठे हिए अच्छे में इसमें क्या है करेंब्ला horas क्या होता कंसे मैं तक करेंट प्राक किया जाता है इसमें कम समय तक करेंट किया जाता है इक पॉइंट को समान होता है ऐसा जरूरी नहीं है इस लिए गढ़त पॉइंट लिए नहीं एक नोट लिखा हुआ है बोला है कि बिद्धुत में जिस पर लेपन किया जाता है उसे कैथोड के रूप में लिए जाता है इस पर लेपन करना है क्या करेंगे जिसको क्या होगा जागा धीर दीर क्या हो जागा तक जिसका करना है है जिसका करना जिससे मान लेजे हमको फिए आयरन पर करना तो जिनक करें एक तो आपने कि आपको बैटरी कारबन कलोर कोड़िंग क्या है इसको समझेगाय थी पोइदि आपकों दिखेंगा कि इसको आपको याद करना कि तरीका जो है बहुत थोड़ा सा के आजे टिफिकल्ड है लेकिंते हम हाथ याद रहें चलिए थोड़ा सा लिकत होगी लिए समझेगे इसको मोरी पहले बलेग हो थिका फिसते क्या हो जागा ब्राउन यहां पर ब्राउन आ जया है यहां पर रेड हो गया है इस वाले सब को इस वाले खांचे को छोड़ दीजिए सब को इस वाले खांचे को छोड़ दीजिए बीबी भी दीजिए बी जीरो था यह वन था एक टू था एट थीरी था एक फूर एफ इस शिक सेबने एट नाइन है जीरो है ठीके ने गवाद गशते नाइन के बाद टैन के बाद का जी एलेवन तो ऐसा मैं बता रखा लेकिन आपको थोड़ा से समझे अभी अभी ब्लाइक, ग्लू, बीबी, यह क्या है जी मेरा, रेड, ओर्रेंज, एलो, ग्रीन, ब्लू, वाइलेट, ग्रे, वाइट, गोल्ड, शीलेवा, ठीक है जी, यहां पर धान रखेगा, बोले जाता है, बीबी, बी, रोय, आर, ओ, वाइ, बीबी, रोय, ग्रेट, ग्रीन, ब्रिटेन, ब्रिटेन देखेजी बड़ा है, ब्रिटेन क्या है, बहुत बड़ा है, पहले क्या था, ब्रिटेन का दब दबा था, इससे हम लोग आतर कहते है, ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट वालेट विडूड वाइफ मिलने क्या है डबली तो वाइफ यहां पर आप बता है जब शाहाई होती है तो इस वाले क्या करते हैं जो उगलिंग में आप जैसा चमला यहां याद करें दोगे यह मेरा 0 था यह जीरो था यह मेरा क्या जी 1 हुआ यह मेरा क्या हुआ तो यहां से आप समझ जाए हैं हमने क्या क्या याद किया जी ब्लाइक बीबी 01 बीबी रोय ग्रेट ब्रिटेन वेरी गुड वाइफ सोने जैसे बाल चांदी जैसा चमडी यहां रख लें सोने जैसे बाल चांदी जैसे चमडी हम लोग याद करने के लिए यहां पर ध्यान दिखेएगा तो हमने अभी चलिए जीरो से नौ तक्त बात नौ तक हो गए जी लेकिए पाला डेजिट दो गाइसको मने आत्किया मुल्टिप्लार में देखें तुट दसके पावर 0 का मतला होता है तो रही तो मुल्टिप्लाइब मुल्टिप्लाइब तर्म पहले गिशरा जा गात तो यह तो ऑख यहां तक आ ज्यूआ यह को कि ने आगे दस के पावर नौट को गया ठीक है नहीं दस के पावर नौट के अब बढ़ते हैं तो गोल्ड और शी लुए गोल्ड का मतलब क्या होता है जी कूल का मतलब गार चलिए इसको हम लोग अभी याद महीं अधिक यहाँ पर अगर हम मल्टिप्लायर में याद की जाएगा तो दिखें, 10 के पावर कैसे, minus 1, 10 के पावर minus 2, ठीक है, एक बट्टा 10 हो जाएगा, और एक बट्टा 100 हो जाएगा, multiplier में, ठीक है, यहाँ पर समझेगा, आब बात के जाएँ, तो यह थी मैं है, टोलरेंस में, टोलरेंस के लिए क्याज करनें, तो इस परसेंट के लिए आ जाता है गोल्ड कलर आप सो दस परसेंट के लिए दस परसेंट के लिए बात की जाए एक यहां पे लिए नू कलर, का मतलब होता है 20% , हमने कहा सीखा इसको हमको सीखना है, तो यहां पर देखे अब बात की जाए तो कोई भी जब रेजिस्टर होगा कोई भी रेजिस्टर होगा जैसे माल जी हमारे पास क्या है एक रेजिस्टर है ताहिक हमारे पास या कि रजिस्टर नेसा थिस में समझे जैँ एक हमारे पास क्या हो जागा यह दूर डिजिट मिला तो क्या हो जागा बारस रेजिस्टेंस आया उसमें दूपलस घट बढ़ सकता है तो हमने यह बता दिया कलर देखके कि हमारा उस रेजिस्टेंस का वैलू क्या है समझेगा एक बार में फिर से आपको यह रिवीजन करा दें यह बी रोय वाल याद करेंगा देखिए बी बी रोय ग्रेट ब्रिटेंग वेरी गुड वाइफ सोने चांदी जैसे सोने जैसे बाल चांदी जैसे चमड़ी याद करें आगे बढ़ते हैं तो दिखिए डिजिट हमने याद करेंगा जीरो से नो नो के बाद 10 11 हमको याद नहीं करना पड़ेगा जी इसके बाद क्योंकि हमको खु प्लायर है तुलरेंस में 1%, 2%, 3%, 4% और 5% क्या हो जाता है जी गोल्ड हो जाता है सिल्वर 10% और नो कलर क्या जगा बीस परसेंट इतना याद हो गया तो आप याद रखिए गा क्या याद रखना जी बी बी रोय आर ओ वाइफ ग्रेट जी ब्रिटें वेरी गुड वाइफ वेरी गुड वाइफ वाइफ यहां खतम रहा है ग्रेट विटें यहां खतम रहा है बी बी रोय आर ओ वाइफ ग्रेट ब्रिटें यहां खतम है ब्रिटें बहुत बढ़ा है जी ग्रेट विटें वेरी गुड वाइफ वाइफ यहां खतम रहे वाइफ क्या जी इस रीम में तो यहां पे टोलरेंस में याद रखिएगा 5 परसंट 10 परसंट 20 परसंट फीच फीच परसंट अब यहां तक याद कर लिजेगा के बोला है कार्बन का अगर परतिरोध निकालना तो पहला तथा दूसरा का कलर कोड गुने तीसरा का मंठीक लाइर चाहिए इसा का बता है जिस्रा का बता है और आगे बढ़ते हैं यह केवल तीन रंग दिया हुआ देखे बोल लाए नोट में तीन दिया हो तो चौथा क्या मानेंगे टॉलरेंस के लिए 20% यानी नो कलर है 24 संफ उसी को यहां पर नो कलर लिख्या नो कलर लिखा कें नू कलर लिखके मैं क्या किया है इस बात को आप याद रखें तो आगे बढ़ते हैं दो कि भूरा पीला हरा सुना है कि की तो चौड़ कोडिंग की सहाता से हुझ है ठीक ही जिए धूसर लेना मझें भूरा लेना है देंक हमको लोका है ब्लैक ब्रॉण तो ब्रॉण क्या या अगर तो ब्राउन के लिए क्या चैकर ब्राइन बूरा के लिए भूरा ब्रॉन직 और ओ वाई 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 होने क्या होता है यह लो में इस पीला तो पीला के लिए क्या है जीरो एक दो तीन चार तो चार आगे एक और चार ठीक है अब क्या है जी भूरा पीला होगे हारा ग्रेट , सिर्व एक दो ती चार पाइच तो दस के पाईड मोला के लिए क्लिफा ही अब यहां से मैरा सोगया Хण तो दो सब्स मालस मालस पांच परसंट को तब कुस्टन में ऐसे भी दिया जा सकता है तो फॉसर दो पॉच्छ परसंट इसका 5 परसंट निकाल लेंगे तो क्या है चोदो का पांच परसेंट पांच जिरो बट्टा पीस करेंगे जीरो दो से करेंगे साथ चार जिरो हो जाएगा तो यहां से देख सकते हैं कि भूल ला है चोदो पांच पांच परसेंट पांच प्रसेंट से पांच परसेंट स्वी मैंञे तो यहां से यहां तक कर सकता है यहां से यहां से यहां हुसकता है यह यु performed ऐसे तो आपको एक वीडियो बात करना तो कुंद करने के लिए मैं यापको एक बिडियो को दिखिये गा किसी और चैनल का सब्सक्राइब कर देंगा आपको वहां पर एक वीडियो एड़ कर देंगा उस प्लेलिस्ट में आप उस वीडियो के दिखिएगा उसके सारे नुमिरिकल करने की कुछिस के जिएगा आप उसको सब्सक्राइब चलिए तो आज के लिए बस सीखना धनबाज अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे जी बिध्यूत अगोफ फडह को कि ज का दिया जवत करने में पढ़ेंगे बिद्यूत मोटर पढ़ेंगा उसके रिक्वेस्ट कर ज्यादा पढ़ेंगे लिप्टिकल वाले जरूर पढ़ेंगे विद्धूत मोटर और जनेरेटर डायनेमो से जनेरेटर का नाम है इस बात को याद रहे हैं इसे मैंने बहुत सारे लेक्चर देखें यूट्यूब पर बिद्धूत जनेरेटर को नहीं पढ़ा रखें लेकिन नाम तक नहीं आएगे जिए क्या क्वालिटी और बाद में जब कॉश्ण डिसकस होगा तो उसको बताएंगे लेंगे सुची दस दस लेक्चर लेने के मतलब और डायनेमो नाम भी नहीं लेते हैं तो चलिए अभी तक अगर मैं चलेंगे करें लाइक करें दोस्तों को तो में चाहूं और रियल और मैं जो ऊसी को लाइक करना चाहता हुएह बता टों को पीना लाइक किया है तो कि मैं वी नहीं नहींए करके देखा है कि 80% मेरे चैनल YouTube सर्च से आ रहे हैं जी मेरे कोई भी YouTube सर्च से आ रहे हैं जया Google सर्च से आ हैं इसलिए मैं यह नहीं चाहिए हूं कि मेरे एक्स्टरनल भी इतना आजाय लेकिन और गनिक भी ना आ है और गनिक भी मुझे चाहिए तो थेंक यू थेंक यू सो मच बस आज के लिए इतना है थेंक यू थेंक यू यह एलपी एन translation sini टू पार्ट बी यानि हम लेक्ट्रिश्टियन और इल्लट्रोनिक्स मेकिनिक्स का जो आपको यह थेकर्ट का सेकेड लेश उसमें हम ब्रांज के कोश्ट वाले वाले हैं आफको भी पता है सबी ब्रांच के कोशन बढ़ जाते थे लेकिन आप क्या किया गया है इलेक्टिसियन को अलग कर दिया गया है तो सब को अलग कर दिया गया है तो इससे क्या हुआ है कि जो कोशन का और एक पेपर भी अलग से बना दिया गया ऐसा उन्होंने mention नहीं किया है, तो अब दिकत यह हो जाती है कि भाई, हमें पढ़ना कितना था semester, तो हमें ITI में दो 4 semester पढ़ना था, 4 semester अलग-अलग subject होते थे, तो उसमें electronics के जो जो portion है, electrician के जो जो portion है, सब को पढ़ना पढ़ेगा, तो बात की जा कि electrician और electronics का कितना, लग नहीं, electronics वाले को dip में पढ़ना है, और electrician वाले को servicial पढ़ना है, कहीं है कि आपको electronics के कुछ ऐसे topic है, जो आपको electrician में नहीं है, बिल्कुल नहीं है, तो यह बाते हमको समझनी पढ़ेगी, और आए हम अभी जो निमी pattern का, जो निमी pattern की बुक चलती है, और DGET जो syllabus है, का एक PDF आप download कीजिएगा, यह आप जाएगा DGET की syllabus भी कर सकते हैं, और मैं इसको अगर देखा जाए तो यह आपको Google पर सर्च करने पर ही first line में ही मिल रहा है आपको, तो आप जाएगे और वहां से आप download कर सकते हैं, बात की जाए तो पहले semester में आते हैं, तो इसमें आपक हमें पढ़ना ही पढ़ेगा, तो दिखिए, बात की जाए तो पहले है, trade orientation की बात करना है, इसमें क्या करना है जी, trade NCBT के certificate के अमसार क्या है, हमें safety, safety science ऐसर पढ़ना है, आपको इपता है कि safety जो है, safety आपको first part में पढ़ना है, तो safety हमारे important है, यह इन्होंने syllabus यहां है उसके बात hand tool की, तो हमें tool सभी branch को पढ़ना ही, tool क्या करना है, वह ही tool वाले topic हमको क्या करना ही, यहां पर पढ़ना है, tool आपको electrical वाले पढ़ेंगे, electronics वाले भी पढ़ेंगे, और mechanical वाले भी पढ़ेंगे, तो इस बात का ध्यान रखे कि यह सब को पढ़ना है, और tool में व्ब में देखा जा तो आपको क्या है जी, स्कूरुडॉराइवर है, हैक्स हॉओ है, हैमर है, नाइफ है, TWIZER है, TESTER है, प्लायर है, बीरे सब हमको यहाँ पर प्ढ़ना हैं आपको याद रहे है कि टूल जो है मेकेनिकल टूल पढ़ना, Electrical Tool पढ़ना, Electronics Tool पढ़ना है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तो AC और Electrical केबल पढ़ना है, देखिए, हमको अगर बात की जाए, तो यह Electrical में है, Electronics में है, तो आप मेरे Electrical वाले फोल्डर में, प्लेलिस्ट में जाए, और वहां से आप Electrical वाले जो भी है, AC, DC मैंने पढ़ा रखा है, Peak to Peak, RMS Time Period, तो आप वहां से भी वीडियो देख सकते हैं, तो इसमें हमको क्या करना पढ़ना है, AC में पढ़ना है, देखिए, RMS Value, Peak, Value, Time Period, Frequency, ठीक है, सिंगल फेज, 3-phase supply पढ़ना है, और हमको DC सप्लाई में तो क्या होता है, voltage current होता है, उसमें इसमें आपर में को पढ़ना है, वो ही पता है कि हमें इनलोग मल्टी मिटर, डिजिटल मल्टी मिल्टी मिल्टर होते हैं, सेल बैटरी सेक्षन पढ़ना है, हड्रो मिटर पढ़ना है, तो यह क्या है, एक्चली कूल मिलाकर बात यह है, कि हमको बैटरी के बारे में पढ़ना है, बात करते है हैं तो हमारे सर्कीट में इलेक्ट्रोन सरकिन बात की जाए तो दो स् racket क्मपनेंट होता है तो हमारा जो सि सब पढ़ना क्या पढ़ना है इस पढ़ना करेंट पढ़ना है तो इसाब जाए इलेक्टिक्ष्यन वालिस जो प्लै लिस्ट में मैं बना रखा है उसमें हैपको सब मिल जायागा सकर लेक्षट म और DC measurement की बात करते हैं, तो देखे, हमको AC measurement component और DC measurement component दोनों अलग-अलग होते हैं, हमको देखे, यह CRO होता है, DC voltage meter होता है, current meter होता है, तो यह सब हमको पढ़ना है, यहाँ पर AC और DC measurement devices पढ़ना है, यह दोनों के आज ही, magnetic induction meter है, range extension है, यह सब जो हम लोग DC voltage measure करते हैं, उसके ल सब आपको से लिए बस में दिया गया है, तो यहाँ से देख सकते हैं, frequency measure करने के लिए हमको CRO चाहिए, तो यह सब हमको measurement AC और DC measurement जो है, जो भी quantity उनको measure करने के लिए हमको पढ़ना है, चलिए, आगे बढ़ते है, soldering and desoldering switches पढ़ना है, इसमें पुली, आपको PCB बनाना है, IC बनाना है, soldering only करना है, तो disoldering करना है, तो इसके theory पढ़ना है, यह theoretical है, पूरा, अब बात करते हैं, तो electronics में आपको दो तरह के semiconductor होते है, extensive semiconductor होता है, intrinsic semiconductor, मतलब एक सूध होता है, एक असूध होता है, semiconductor, और तचालक, तो उसी सब को पढ़ना है, उसी अचालक से हमको diode बनाना है, उस diode को पढ़ना है, PN junction पढ़ना है, forward bias, reverse bias पढ़ना है, आपको diode bridge पढ़ना है, modulation पढ़ना है, filtration पढ़ना है, जो हम इस filtration भी पढ़ते हैं, कि हमको क्या करना है, जो variation है, उसको कम करना है, tunnel diode, वेरेक्टर डायोड आउड आपको इस सब से पढ़ना है, हमको इसको deep में प 59, जो open, regular, open, जो है regulator का काम करता है, उस open के बारे में पढ़ना है, positive negative होते हैं, यह सब open से आपको, थोड़े से basics पढ़ना है, ज्यादा नहीं पढ़ना है, बात करते हैं, कि MS office हो रहा है, आप बात कर दिया है, तो IT literature आपको पढ़ना है, first part में, तो वहीं IT literature का, आपको यहां पढ़ना है, जिसमें बारे महां पढ़ना है, software पढ़ना है, input आपको डिवाइस पढ़ना है, mouse पढ़ना है, keyboard पढ़ना है, cd, cdd, dvd, booting, booting, यह सब आपको वहां पढ़ना है, IT tool क्या है, mouse क्या है, bluetooth क्या है, यह सब आपको वहां पर discuss करना है, computer networking है, TCP IP थोड़ा सा पढ़ ज्यादा नहीं पढ़नेंगे, और उसके बाद हम लोग को एक्सिल के बल पढ़नेंगे, ठीक है, fiber optics थोड़ा सा पढ़नेंगे, और उसके बाद हम लोगा यह ज्यादा नहीं पढ़नेंगे, बात करते हैं, आगले syllabus में, तो अगले semester में जैसे जाते हैं, तो हमारा और भी syllabus आता है, हर semester में आपको electronics पढ़ना है, और electronics देखेंगे, अब यहाँ पर आईएगा, तो आप transistor है, हमने इससे पहले क्या पढ़ना था, जी direct पढ़ना था, हमने obs के बाद transistor में पढ़ना है, pn, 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 common base, common, emitter, common collector, terminals, यह पढ़ना है, हमको transistor, transistor का VB, VC, IC, IB, junction, यानि voltage base, emitter के तो इस अब हमको beta, alpha जो है, आपको मैं बात बता दूँ कि जो भी electronics पढ़ने वाले हैं, प्लीज यहाँ से आपका topic जाता, question बनेगा, diode, transistor से, बात करते हैं, amplifier की, तो amplifier को transistor के amplifier में वीच किया जाता है, तो कौन को से amplifier है, तो common base amplifier है, उनका अलग-अलग क्या है, जी, biasing होता है, ठीक है, तो ऊस 3 में होता है, CB, CE, और CC, common base, common detector, common collector, तीनों base में हम लोग इसको पढ़ेंगे, इसमें कहा होता है, आपको amplifier में बात कि जाए, तो class E होता है, class B होता है, class C होता है, और class A भी होता है, तो इसको भी हमको पढ़ना है, से लेबल से बहुत लेंदी हो रहा है, इस बात की जांतों हाइत्व क्रिश्टाव एंठ सिद बैक में पर अब इसी से सिक्टींपर हूता है क्या होता है हमको जू सर्कीट है अद्ट उस्को लोग different system करते हैं जिससे हमारे क्वारता हुथ ह। इस सब परना है यह भी इंप्रोटएंट है बहुत है बात कि जाए मोस्पेट गिए एनफेट आईजी बीटी इसाब आपको यहां पर पढ़ना है देखिए तो सिलेबस देखा जाए उसके बाद आता है अप्टो इलेक्ट्रोंस तो अप्टो मिस होता है लाइट वाले इलेक्ट्रोंस जो डिवाइसे जैसे लेडी है लेजर है तो आपको यह अहां से देख सकते हैं यह सब भी हमको पढ़ना है एसमडी ज्यादा उतना पढ़ना नहीं है लेकिन फिर भी थोड़ा सामलोग वाले में टॉपिक में कबर हो जाएगा बात की जाए बेसिक गेट की तो हाँ डिजिटल इलेक्रोंस का है यह आपको बहुत इंपोर्डेंट है एंड भी सारे गेट पढ़ने है इसमें हमको इंप यहां पे भी मतलब पार्ट यह में भी पूछा सकता और यहां भी पूछा सकता है उसके बात की जाए तो पंबिनेशनल सर्किट जो हाफ एडर, फूल एडर है, टू बीट है, टू बीट है, मेंगनिटिव निकालना है, कंप्रेटर है, यह एडर है, ऐसी है यह सभी आपको है धीटल एलेक्टोनीश के पार्ट है, इन उसके पर लूक है, हमके पूरू है, इसके बारे大哥 फ़ोजें कीसा होता है, ठीकर इसके बारे में ुसके बारे में हमको। पढ़ना है आग बढ़ते हैं उसके बाद आते हैं तो इलेक्ट्रोनिक सर्कृट सिमिलेशन सॉप्ट्वेर यह तो तरह इंप्रोडेंट नहीं है आग बढ़ते हैं क्योंकि सिप्ट रेजिस्टर और काउंटर के बाएं पढ़ेंगे यहां पर थिरी बीट सिंक्रोनस क्यंवरे बनाया जाता है जो हमारे इसी आप ट्रिफार्ट मरट टृफफाइब होटेंशन आफच इसको इसको इस लिए आपको यह नाम पता है और किवी बारे में नीप परना है यह ज़र ली ज्यान सुरुद्विए सा बेसिक हम को जान लेना है तो आगे बढ़ते हैं अगले समस्टर में तो देखे यहां पर सिले बस लेंदी तो हो रहा है लेकिन पढ़ना तो पढ़ेगा क्योंकि आपको भी पता है कि अब चांसेज क्या जी कोशन बढ़ने के चांसेज है तो हमको थोड़ा सा बेसिक ठान बीचसेट नहीं नंतर में बातकर तो सिंग нельзя बहुत बेसिक पढ़ने किया थिए ज्यादा प्ढ़ना यह उतना इमपोर्टेंट नहीं है लेकिन केपैसी नहीं प्लवन आ याद रहे हैं अब बात किया जा सिल कलोग के बात कीजस्ट देखें हमारे पास electronic cable operator होते हैं इनके बारे में size पढ़ना होता है आपको tools में भी अगर देखा जातो tools में भी आते हैं लेकिन वहाँ पे एक ज्यादा दर नहीं पढ़ाया जाता है तो इसको थोड़ा बहुत हम लोगों को कि आयरोगर इसमें आपको कर लेंगे दात करते क्या आपको पर नहीं के क्या है कि कैसे आपको जो हमारा modulation होता है कैसे हम किसी सिंगनल को किसी टावर से एक टावर से दूसरे टावर में भेजते हैं फिर से मोबाइल के पास आता है कैसे होता है इसमें पर्स या इस अब आपको हमको पढ़ना है या आफ हम के लिए पढ़ना है डिटेक्टर पढ़ना है कैसे किसी एंटीना से सिगनल जनेरेट होता है कैसे रिसीव किया जाता है तो इस अब भी इसलिए बस मेहदा कि यह आपको इसको सेंसर के बारे में पढ़ेगा क्योंकि आपको भी पता है कि जो हम सेंसर जो है जो सोलर से अब बात करते हैं डीजिटल आइसी में तो आइसी में हमको ज्यादा नहीं पढ़ना है क्योंकि यह जो है बहुत डिप में हो जाता है और एक आइसी में पता है आपको करोड़ो क्या होते है बाइनरी फिल्ट फ्लफ सर्कुट होता है और इतने छोटा ही सर्कुट को करोड़ो जब तेंट उपार नाइन होते हैं तो इसलिए जादा हमको नहीं पढ़ना है लेकिन इनके बेसिक जो है काउंट डाउन एलीडी क्लैप वारा हमको यह सिलेबस में रखा है तो इसको थोड़ा बहुत पॉइंट भी से पढ़ेंगे आगे बढ़ते हैं अगले समस्ट में देखें यहां पे सिलेबस आपको है आपने भी बहुत कोशन वर्स पार्ट में याद कर रखाऊ HTTP आपको अब करता है तो टीन जा में से क्या पढ़नाईब क्या पढ़ना है ही किस किस बेसिस पे पर काम करता है किसे उसका सिगनल एक जगा से दूसरे जगा जाता है आपको इस आप किस बात किसे स्ट्रेशन पर कैसे पास हो गई कब छोड़ रही है कब आ रही है इस आपको इतना इंपॉड़र्ट हो जाता है digital पैनल के बाद की आतों इसको छोड़ ही देना हमारे हिसाब से सही रहीँगा इसको भी छोड़ते ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है भी इसका तीरी क्या है यह का होते हैं बात कि जाए solar पाउल यह important है रिनोल यह आज बहुत सारे solar system के solar energy के बारे हम बात कि जा रहे है तो यह आपको important topic है और हम लोग इसमें roof पैनल आता है solar panel आता है तो यह सब हम लोग inverter आता है electrical devices जाते हैं तो कैसे convert के जाता है कैसे energy store किया जाता है यह सब हमको यहां पर discuss करने वाल सब्सक्राइब है तो यहीं cell phone है यहीं GSM CDM क्या difference है 3G 4G में क्या है आप तो इसमें 3G 4G नहीं है लेकिन इसमें जो 2G है 2G और 1G का ही GSM CDM का बात किया जा रहा है तो अभी तो इतना हमें theory में बस GSM CDM के पारें पढ़ना में 3G 4G के बारे में नहीं पढ़ना है और जो है question discuss किया जाएगा क्योंकि लेडी और यह जो है आपको यह अच्छा topics है छोटे दिखते हैं लेकिन question इसे बनते हैं laser हुआ laser इसमें साथ कहीं हूँ मैंने कहीं छोड़ दिया होगा laser भी आपको syllabus में है तो अब यहां पर हमारा syllabus end होता है बात करते हैं कि अब कुछ बता है कि जदा score नहीं करना है हमको score बहुत ही कम करना है तो best of luck और जदा घबड़ा ही नहीं थोड़े बहुत syllabus मैं भी कभर करूंगा तो बात कीज़े आप ही electrical वाले पार्ट आद देखिए electronics वाले पार्ट भी मैं दीरे दीरे बनाकर video upload करूंगा तो thank you guys thank you so much और बात process में बहुत उबाओ topic था है तो अब आगे वाले चेप्टर आएंगे इंट्रेस्टिंग होंगे तो चलिए और बस अब तक अगर मेरे चैनल को subscribe करें तो please subscribe करें लाइक करें और दोस्तों को भी recommend करें और पहले मैं electronics वाले प्ले लिस्ट देखने से पहले मैं आपको recommend और तो आप को और फोबस करें आपको षब पता है कि ज्यादा ने इसमें एक बार syllabus देखिए जितना बस बन रहा है ज्यादा कोशन इसमें होगा होगा है होगानी हट भी नहीं होगा कोई पता है और ज्यादा लिंदी नहीं होगा ज्यादा अगर दखा जाए से तो टुप दिखने से लग रहा है लेकिन को बनाया जाएगा आप कोई पता है कि यह तो कोई गेटोड का एक्जाम है नहीं और इंजिनेरिक सर्विसेस का भी एक्जाम नहीं है कि उतना हाड पूछा जाएगा नहीं दिखने से लेवल डाउन ही रहेगा लेकिन लेवल तक हमको लेवल तक इसका प्रेशन करना पड़ेगा सिलेबस आप डाउनलोड कर सकते हैं और फिर से वहां सब्सक्राइब कराऊंगा तो बात की जाया कि मैं ज्यादातर इंगलिस उर्णी में कम ही करूंगा लेकिन इ झाल झाल